बड़ी खबर आपको बता दें, भारतीय जनता पार्टी का मिशन उपचुनाव रामगढ़ साधने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने ताकत झोंक दी है। मंत्री गौतम कुमार दक, पूर्व केंद्रीय मंत्री कैलाश चौधरी, BJP विधायक कुलदीप धनखड़ के साथ बैठकें की। पूर्व विधायक Gyan Dev Ahuja को साधने का काम यहां पर किया गया। दरअसल Gyan Dev Ahuja के साथ रणनीति की बैठक यहां पर हुई। बगैर ज्ञानदेव के रामगढ़ को साधना आसान काम नहीं है। तेज तर्रार Gyan Dev Ahuja रामगढ़ से विधायक रह चुकी हैं। उनके भतीजे जय आहूजा का टिकट कटा था और पूर्व विधायक जयराम जाटव से भी मुलाकात हुई। दलित वोटों को साधने का जिम्मा जयराम को सौंपा। दोनों पूर्व विधायकों के आवास पर Madan Rathore पहुंचे थे। इसी खबर पर विस्तार से जानकारी लेंगे हमारे पॉलिटिकल एडिटर योगेश शर्मा जी जुड़ गए हैं। योगेश जी, पूरी खबर पर आपसे जानकारी लेना चाहेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भारतीय जनता पार्टी के लिए रामगढ़ को साधना, और ऐसे में अगर इसको समझा जाए क्योंकि एक स्ट्रेटेजी, एक रणनीति, उसके लिहाज से BJP लगातार मिशन उपचुनाव में जुटी है। कैसे देखते हैं इस पूरी रणनीति को?
देखिए, पूरी ताकत BJP ने लगा दी है, खासतौर से उन सीटों पर जहां BJP के थिंक टैंक को पूरी उम्मीद है कि यहां और ताकत लगाने से सीट हासिल हो जाएगी।
हम्म
और राम चाहे रामगढ़ हो, चाहे खीमसर हो, चाहे सलमपुर हो, चाहे झुंझुनू हो, चाहे देवली उनियारा हो, चाहे दौसा हो, ये वो सीटें हैं जहां पर BJP का बहुत ज्यादा फोकस है। और रामगढ़, क्योंकि अब जुबेर खान के निधन के बाद ये चुनाव हो रहा है, उनके बेटे congress पार्टी से उम्मीदवार हैं। BJP ने टिकट बदला था और सुखवंत सिंह को दिया था। बीते चुनाव में जय आहूजा चुनाव लड़े थे तो तीसरे नंबर पर थे, लेकिन Gyan Dev Ahuja यहाँ के बड़े नेता हैं और बिना Gyan Dev Ahuja को साधे यहाँ पर BJP चुनाव नहीं जीत सकती, क्योंकि यहाँ के पुरुषार्थी वर्ग के वोटों में दखल है Gyan Dev Ahuja का।
हम्म
और खास तौर से हिंदू फायर ब्रांड नेता के तौर पर जो उनकी पूरी मत्स्य और मेवात बेल्ट में जो इमेज है वो भी अपने आप में बहुत अहम है।
हम्म
तो न केवल सिंधी वोटर्स बल्कि पुरुषार्थी वोटर्स और तमाम हिंदू वोटर्स पर Gyan Dev Ahuja का दबदबा रहा है लंबे समय तक, और जुबेर खान के परिवार से उनका सीधे तौर पर मुकाबला रहा है।
जी
तो यहाँ पर आज पूर्व विधायक Gyan Dev Ahuja से मुलाकात, पूर्व विधायक जयराम जाटव जो कि BJP के वहाँ के प्रमुख दलित नेता रहे, हालांकि चुनाव नहीं जीत पाए उनका परिवार, और इस बार भी जयराम जाटव कहा जा सकता है दलित वोटों पर, खासतौर से जाटव मतदाता जो है और दलित मतदाता है उन पर उनकी पकड़ है इस इलाके में। दोनों पूर्व विधायकों से मुलाकात की। ये बहुत ही डिफिकल्ट सीट है BJP के लिए, आसान सीट नहीं है। लेकिन अगर हिंदू वोट बैंक लामबंद होता है, क्योंकि बिना दलित वोट बैंक को साधे और बिना Gyan Dev Ahuja को साधे हिंदू वोटों का ध्रुवीकरण यहाँ नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पर इस बात बिल्कुल साफ है कि जब हिंदू वोटों में बंटवारा हुआ है तब congress पार्टी को जीत मिल गई, और जब congress पार्टी के अल्पसंख्यक वर्ग के बीच में वोटों का बंटवारा हुआ है तब BJP को जीत मिली।
हम्म बिल्कुल, हम्म बिल्कुल।
फजलुर रहमान के कारण यहाँ पर जुबेर परिवार हारा था, तो वहीं जय आहूजा के कारण यहाँ पर BJP बीते चुनाव में हारी हुई। तो कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि जब भी वोटों का बंटवारा होता है, खासतौर से एक पूरी तरह ध्रुवीकरण के आधार पर जो यहाँ के हिंदू मुस्लिम की जो पॉलिटिक्स रही है बीते दिनों, हालांकि जुबेर खान का परिवार सेकुलर फैमिली के तौर पर यहाँ जाना जाता रहा है, उनकी पत्नी भी विधायक रही है और खुद विधायक रहे, और अब उनके बेटे चुनावी समर में हैं और बड़ी चुनौती यहाँ BJP को मिलती रही है। लेकिन मेवात का रामगढ़ इलाका अपने आप में कई कारणों से बेहद अहम है और भारतीय जनता पार्टी ने उस उम्मीदवार को टिकट दिया जो बीते चुनाव में सेकंड पोजीशन पर थे और यहाँ पर उनके समाज का बहुत आयत में वोट बैंक भी है।
हम्म जी।
यही कारण है कि BJP ने यहाँ पूरी ताकत लगाई है। Madan Rathore के जो दौरे हो रहे हैं वो अलग तरह के दौरे हैं, वो बड़ी सभाओं को करने में रुचि नहीं ले रहे, न बड़ी मीटिंग्स करने में रुचि ले, नहीं ले रहे, बल्कि वो सीधे तौर पर वन टू वन उनको साधने में जुटे हैं, जो डैमेज कंट्रोल की भी रणनीति कह सकते हैं, जो भावी कूटनीतिक रणनीति भी कह सकते हैं।
हम्म बिल्कुल।
आपने देखा होगा कि जिस तरह खींवसर में हाल ही में उन्होंने जिस तरह वहां के congress के नेताओं को BJP ज्वाइन कराएगी, तो मुख्यमंत्री भजनलाल के एक प्रमुख सारथी के तौर पर Madan Rathore के जो दौरे हैं ये अपने आप में BJP की कूटनीति का हिस्सा है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
कल BJP के प्रदेश के प्रभारी डॉक्टर राधामोहन दास अग्रवाल भी जयपुर पहुंच जाएंगे, तकरीबन पौने बारह के लगभग उनको जयपुर पहुंचेंगे। उसके बाद BJP और आगे बढ़ेगी और न केवल BJP बल्कि congress पार्टी भी जुट गई है।
हम्म
आ, मुझे ध्यान है कि प्रदेश congress अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने रघुवीर मीणा को साधने के लिए सलमपुर में उनसे बात।
बिल्कुल। योगेश जी, अभी आप जिस तरह से जिक्र भी कर रहे हैं कि BJP के प्रदेश प्रभारी डॉक्टर राधा मोहन अग्रवाल कल जयपुर आएंगे, चुनावी दौरे पर आने का उनका कार्यक्रम बन रहा है, इसको लेकर भी आपसे जानकारी लेना चाहेंगे कि किस तरह के कार्यक्रम यहाँ पर रहने वाले हैं।
देखिए, राधा मोहन दास अग्रवाल का दौरा साफ तौर पर क्योंकि पहले ही होना था, लेकिन वो बीमार हो गए थे इसलिए वो जयपुर नहीं आ पाए, राजस्थान नहीं आ पाए। अब उनका दौरा कल से शुरू हो जाएगा और राधा मोहन दास अग्रवाल पहले तो ये जानेंगे, समीक्षा करेंगे अब तक की चुनावी रणनीति की, और उसके बाद, और आपको ध्यान ही होगा कि सातों विधानसभाओं में वो जा चुके हैं पहले से, और कुछ विधानसभा ऐसी जहां वो दो बार भी जा चुके हैं।
जी।
और राधा मोहन दास अग्रवाल ने प्रभारी बनने के साथ ही अपने दौरे शुरू कर दिए थे, फीडबैक लेना शुरू कर दिया था और BJP के टिकट वितरण में भी उनका सीधा दखल रहा था। और अब जिस तरह उनके दौरे होंगे, अब वो कूटनीतिक दौरे होंगे, डैमेज कंट्रोल के साथ होंगे और BJP प्रदेश अध्यक्ष और कुछ जगह पर वो मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के साथ भी दौरे करेंगे और बड़ी बैठकें, चुनावी सभाएं लेंगे, क्योंकि जो आखिर का फेज होगा चुनाव की रणनीति का, उसमें एक ताबड़तोड़ सभाएं और रोड शो, ये तमाम तैयारी भारतीय जनता पार्टी करने में जुटी है।
हम्म।
मुख्यमंत्री की रोड शो की डिमांड से तो वो मुख्यमंत्री के रोड शो की भी एक पूरी सूची तैयार हो रही है। राधा मोहन दास अग्रवाल भी किन किन इलाकों में कब कब जाएंगे, इसका भी पूरा एक रोड मैप तैयार हो रहा है। कल वो जयपुर पहुंचेंगे, कल तो उनके जयपुर रहने का कार्यक्रम है।
हम्म।
कल वो मुख्यमंत्री से और BJP प्रदेश अध्यक्ष से मुलाकात करेंगे, बैठकें करेंगे और उसके बाद उनके दौरों का एक पूरा प्रारूप कार्यक्रम जारी होगा। और कहा जा सकता है कि पूरी ताकत BJP ने यहाँ पर लगा रखी है।
बिल्कुल।
BJP को उम्मीद है कि जो पुराना स्कोर है, इन सात में केवल एक पर ही भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती थी सलमपुर में, उसके अलावा सभी सीटों पर गैर भाजपाई विधायक थे, उनमें congress भी है, आर एल पी भी है, BJP भी है।
हम्म। जी।
इस बार BJP को उम्मीद है कि सीटों में बढ़ोतरी होगी और सत्ता में होने का लाभ उन्हें मिलेगा। अब किस तरह की रणनीति के साथ BJP यहाँ काम करने में जुटी है, आ, Madan Rathore अपने रणनीति को बहुत ज्यादा खुलासा नहीं करते हुए गोपनीय तौर पर कामों में जुटे हैं।
हम्म।
तो वहीं BJP के प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश प्रभारी के नाते राधा मोहन दास अग्रवाल आके पूरी समीक्षा इस चुनाव के BJP के चुनावी रोड मैप की करेंगे और साथ ही मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा के दौरों को लेकर भी उनके साथ कौन कौन BJP के नेता रहेंगे।
जी।
यहाँ पर तमाम जगहों पर सातों विधानसभा उपचुनाव में मंत्रियों की ड्यूटी लगाई गई है। सामाजिक समीकरण साधने के लिए उसी सामाजिक कद के अनुरूप मंत्रियों को और BJP के पदाधिकारी और प्रमुख नेताओं को भेजा गया। आपने देखा होगा रामगढ़ में कैलाश चौधरी है, रामगढ़ में कुलदीप धनखड़ की मौजूदगी आपको दिख रही होगी, और भी वहां पर माली वोट है, दलित वोट है, जाट वोट है और ब्राह्मण वोट है, ये तमाम जो वोट हैं और उन सबको साधने के लिए अलग अलग सामाजिक जो लीडर्स हैं उनको वहां पर पहले से ही तैनात कर दिया गया।
बिल्कुल। हम्म।
जी।
बिल्कुल, जाहिर सी बात है योगेश जी, सत्ता में होने का लाभ तो भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा ही, लेकिन देखने वाली बात ये रहेगी कि किस तरह से आगे की रणनीति BJP बनाती है। फिलहाल बहुत शुक्रिया योगेश जी तमाम जानकारी साझा करने के लिए।